एक और गरीब के घर में पैदा हुए हमारे नेता नरेंद्र मोदी है। दूसरी ओर चांदी की चम्मच के साथ पैदा हुए राहुल बाबा है। दोनों के बीच में आपको तय करना है। एक और गर्मी आते ही विदेश में थाईलैंड के प्राइवेट द्वीप पर वैकेशन करने वाले राहुल बाबा है। दूसरी ओर दीपावली के दिन भी छुट्टी न लेने वाले नरेंद्र मोदी हैं। भाइयों बहनों, दो खेमे पड़े हैं, दो खेमे तय है। एक और गरीब के घर में पैदा हुए हमारे नेता नरेंद्र मोदी है और दूसरी ओर चांदी की चम्मच के साथ पैदा हुए राहुल बाबा है। दोनों के बीच में आपको तय करना है। एक और बारह लाख करोड़ के घपले घोटाले भ्रष्टाचार करने वाली कांग्रेस पार्टी समाजवादी पार्टी है और दूसरी ओर तेईस साल तक मुख्यमंत्री रहकर शासन किया, परंतु जिस पर चार आने का भी भ्रष्टाचार का आरोप नहीं है, ऐसे नरेंद्र मोदी है। एक और गर्मी आते ही विदेश में थाईलैंड के प्राइवेट द्वीप पर वैकेशन करने वाले राहुल बाबा है और दूसरी ओर दीपावली के दिन भी छुट्टी न लेने वाले नरेंद्र मोदी हैं। आपको ये दोनों के बीच में तय करना है। मोदी जी ने इस दस साल में देश को आगे बढ़ाने का काम किया है। भाई और बहनों, मैं आज आपको पूछने आया हूं, मुझे बताओ अयोध्या में राम मंदिर बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था? जरा जोर से बोलो, बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए? ये कांग्रेस पार्टी ने सत्तर सत्तर साल तक, इस सपा बसपा ने सत्तर सत्तर साल तक राम मंदिर को अटका कर रखा, लटका कर रखा, भटका कर रखा। मोदी जी ने पांच ही साल में केस भी जीता, भूमि पूजन भी किया और प्राण प्रतिष्ठा कर कर जय श्री राम कर दिया।
और भाई और बहनों, जब प्राण प्रतिष्ठा हो रही थी, ये सपा और कांग्रेस वालों को निमंत्रण दिया गया, मगर अपनी वोट बैंक की लालच में अयोध्या की प्राण प्रतिष्ठा में भी नहीं गए। भाई और बहनों, मथुरा वालों, ये कश्मीर हमारा है या नहीं है? जोर से बोलो, है या नहीं है? ये खड़गे साहब कहते हैं, कांग्रेस वाले कहते हैं, अखिलेश यादव कहता है कि उत्तर प्रदेश और कश्मीर का क्या लेन देन है? मुझे बताओ, धारा तीन सौ सत्तर हटनी चाहिए थी या नहीं हटनी चाहिए थी? जोर से बोलो, हटनी चाहिए थी या नहीं हटनी चाहिए थी? मोदी जी ने सत्तर सत्तर साल से जिसकी राह देख रहे थे, वो धारा तीन सौ सत्तर को पांच अगस्त दो हज़ार उन्नीस को समाप्त कर दिया भाइयों, और कश्मीर को हमेशा के लिए भारत के साथ जोड़ दिया।